तो भाई आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को दिखाऊंगा ऑडियो एक्स कंपनी के 18 इंची के स्पीकर्स की सभी रेंज, जिसमें नए मॉडल भी रहने वाले हैं, कुछ पुराने जो चल रहे हैं वो भी रहने वाले हैं और कुछ रनिंग मॉडल्स भी हैं जो आप लोग रेगुलर यूज कर रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा मजा आएगा आज की इस वीडियो के अंदर। तो बिना देर करे करते हैं वीडियो को शुरू। शुरू करने से पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चलते हैं वीडियो की तरफ, चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला मॉडल मैं आप सभी के लिए यहाँ पर लेकर आया हूँ ए एक्स एम बी एक हज़ार हज़ार वोट का Speaker रहता है। चेसी का जो डिजाइन रहता है, ये चेसी आपको मिल जाती है एल्युमिनियम डाई कास्टिंग की चेसी। जो इसका इंपिडेंस रहता है वो रहता है एट ओम्स। मैग्नेट साइज की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको मिल जाती है 230 25 मैग्नेट साइज, चार इंच की इन आउट की वॉइस कॉइल के साथ ये Speaker आपको देखने के लिए मिलता है। अगेन अगर बात करते हैं यहाँ पर इसकी कोन की, यहाँ पर आप लोगों को मिलती है शिवा वाली कोन। आप में से कुछ भाई जानते भी होंगे शिवा वाली कोन कितनी अच्छी होती है। तो यहाँ पर शिवा वाली कोन आपको मिल जाती है। तीन लेयर की वूफर पैरी के अंदर ये Speaker आप लोगों को मिल जाता है हजार वोट के अंदर। तो दोस्तों ये था हजार वोट का Speaker ऑडियो एक्स की तरफ से। आप दिखाता हूं आप लोगों को नेक्स्ट मॉडल। तो दोस्तों ये है ऑडियो एक्स का टी बी डब्ल्यू हंड्रेड, तो जो कि आता है बारह सौ वोट के अंदर। और साथ में अगर आप लोगों को यहाँ पर चेसी के लुक की बात की जाए तो यहाँ पर बीएनसी वाला लुक आपको चेसी के अंदर देखने के लिए मिल जाता है। मैग्नेट साइज की अगर मैं बात करता हूं तो यहाँ पर 230 मैग्नेट के अंदर 4 इंच की इन आउट वॉइस कॉइल आपको देखने के लिए मिलती है, वो भी 100% कॉपर की। टियोक प्लेट की बात की जाए तो कुछ इस प्रकार की डिजाइनिंग के अंदर आपको मिल जाती है। यहाँ पर वेंटिलेशन के साथ साथ एक बीच में भी आपको वेंटिलेशन देखने के लिए मिलता है। और यहाँ पर जो है आप लोगों को एक यूनिक चेसी के अंदर ये Speaker आपको देखने के लिए मिलता है। फ्रंट साइड की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर थ्री लेयर की वूफर पैरी के साथ साथ आप लोगों को non press cone, Malaysian non press cone मिल जाती है। डस्ट कैप आपकी कुछ इस तरीके से रहने वाली है। चार इंच की वॉइस कॉइल यहाँ पर यूज में ली गई है। बेसिकली यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो इसके अंदर आप लोगों को दो मॉडल्स मिलते हैं। T B W hundred, T B W series के अंदर दो मॉडल्स आते हैं आपके अट्ठारह इंची में। एक आता है आपका बारह सौ वोट के अंदर और एक आता है आपका पंद्रह सौ वोट में। जैसे कि मैंने आप लोगों को लास्ट टाइम वीडियोस में दिखाया था कि पंद्रह सौ वोट के अंदर क्या होता है। दोस्तों मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ, ये आपका बारह सौ वोट है, इसके अंदर चार इंची की वॉइस कॉइल है और उसमें आपकी हो जाती है साढ़े चार इंच की वॉइस कॉइल, बाकी सब कुछ सेम रहता है। तो यहाँ पर दो चीज का डिफरेंस आता है बारह सौ और पंद्रह सौ वोट के Speaker के अंदर। जो बारह सौ वोट का इस, इस क्वालिटी का जो Speaker आता है उसमें आती है आपके दो सौ तीस पच्चीस हाइट की मैग्नेट। और यहीं पर अगर बात करते हैं पंद्रह सौ वाट टी इसके 1500 वाट के Speaker की, तो उसमें आती है आपकी 30 हाइट की मैग्नेट। और उसी के साथ साथ यहाँ पर चार इंच की वॉइस कॉइल आपको मिलती है 1200 वोट में और साढ़े चार इंच की मिलती है आपकी 1500 वोट में। तो दोस्तों ये तो था टीवीडब्ल्यू का मॉडल। आप चलते हैं नेक्स्ट मॉडल की तरफ। तो दोस्तों ये है ऑडियो एक्स का 2024 का न्यूली लॉन्च प्रोडक्ट 18 इंच के अंदर। तो यहाँ पर आप लोगों को मिल जाता है बीएनसी मॉडल के अंदर भाई डायमंड कट। ये काफी अच्छी बात है कि ऑडियो एक्स ने 2024 के अंदर आप लोगों के लिए बहुत कुछ सोचा हुआ है और बहुत कुछ नया भी होने वाला है। तो जुड़े रहें Dj factory के साथ और प्रोडक्ट देखते रहिए, एक एक प्रोडक्ट आपको आने वाले अपडेट में देखने के लिए मिलता रहेगा। तो यहाँ पर टी वी डब्ल्यू हंड्रेड का जो Speaker आपको देखने के लिए मिलता है ये डायमंड कट के अंदर मिलता है। अगेन मैग्नेट साइज की बात की जाए तो यहाँ पर आप लोगों को जो मैग्नेट मिल रही है, आप लोग देख रहे हैं मैग्नेट का जो साइज है वो काफी मोटा दिया हुआ है। तो यहाँ पर बेसिकली 230 30 हाइट की मैग्नेट यूज में ली गई है। अगेन अगर बात करते हैं इसकी वॉइस कोयल की, तो वॉइस कोयल साढ़े चार इंच की यहाँ पर मिलने वाली है। इन आउट की कॉपर की वॉइस कोयल रहने वाली है। साथ ही साथ इसकी वोल्टेज जो रहने वाली है वो रहने वाली है 1500 वोट। अगर आप इस Speaker को 1500 वोट के Speaker को खरीदने का मन बना रहे हैं तो आप लोग टीबीडब्ल्यू डायमंड कट वाले की तरफ भी जा सकते हैं, बेस्ट चॉइस हो सकती है आपके लिए। तो भाई बात चल रही है 1500 वोट के Speaker की, तो 1500 वोट में पीडी कैसे पीछे रह सकता है। ऑडियो एक्स का पीडी अट्ठारह छप्पन मॉडल नंबर जो आता है भाई, इसका भी काफी ज्यादा अच्छा रिजल्ट यहाँ पर मुझे मिला। तो यहाँ पर मॉडल नंबर की एक बार फिर से बात करते हैं तो ए एक्स अट्ठारह पंद्रह सौ के नाम से ये मॉडल नंबर आता है, अट्ठारह छप्पन भी आप लोग इसको बोल सकते हैं। अगेन यहाँ पर अगर वोल्टेज की बात की जाए तो programming power RMS voltage जो इसकी रहती है वो रहती है भाई पंद्रह सौ what. PD model की चेसी के अंदर ये आप लोगों को मिल जाता है। बेसिकली इस मॉडल की चेसी के अंदर आप लोगों को 2000 या 1800 वोट के Speaker मिलते हैं, लेकिन कंपनी भाई कुछ यूनिक करती है तो यहाँ पर 1500 वोट का Speaker आपको दिया गया है। साथ में यहाँ पर बहुत अच्छी फिनिशिंग के साथ आपको क्रोम की किट ऊपर मिल जाती है, या फिर ट्योक प्लेट भी बोल सकते हैं, क्रोम की आपको किट मिल जाती है ऊपर से, और एक यूनिक लुक आपको अलग से देखने के लिए मिलता है। दो सौ छप्पन की मैग्नेट यहाँ पर यूज में ली गई है। मैग्नेट की अगर हाइट की बात करूँ तो 25 हाइट हो जाती है। और यहाँ पर आप लोगों को 5 इंच की वॉइस कॉइल मिल जाती है इस Speaker के अंदर। और अगेन अगर बात करते हैं चेसी के मटेरियल की, तो हैवी चेसी रहने वाली भाई Speaker के हिसाब से काफी हैवी चेसी यहाँ पर कंपनी ने बनाई है। चेसी में कोई कंजूसी नहीं है भाई, जो 2000 वोट में चेसी लगती है वही यहाँ पर 1500 वोट में यूज में ली गई है। वॉइस कॉइल का भी मटेरियल वही रह गया है। तो यहाँ पर आप लोगों को 1500 वोट मिल जाता है। पीडी के अंदर अगर आप लोग चाहते हैं कि भाई हमारे को थ्रो नहीं मिल पाती यार, कि भाई बेस तो बहुत अच्छा आ रहा है लेकिन लंबा नहीं आ रहा, तो 1500 यूज कीजिए, पीडी अट्ठारह छप्पन यूज कीजिए। I hope आप लोगों को आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आउटपुट मिल जाएगी। यहाँ पर फ्रंट साइड की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर जो कॉन रहने वाली है, नॉन प्रेस की कॉन रहने वाली है, काफ़ी हैवी कॉन है। और यहाँ पर टू लेयर की जो वूफर पैरी आपको देखने के लिए मिलती है, वूफर पैरी की जो क्वालिटी है वो क्लॉथ की रहने वाली है। और कॉन की क्वालिटी की अगर बात करें तो पूरी मलेशियन रहने वाली है।
पाँच इंची की वॉइस कॉइल रहने वाली है। डस्ट कैप को पूरे तरीके से चारकोल गम से सील किया गया है। यहाँ पर आप लोगों को गैसकिट भी देखने के लिए मिल जाती है कितनी हैवी गैसकिट और कितना हैवी Speaker आपको मिल जाता है। अगर आप लोग चाहते हैं एक लंबी बेस तो आप लोगों के लिए 1500 वाट का ऑडियो एक्स का पी अठारह छप्पन Speaker हो सकता है आपके काम का। तो भाई नेक्स्ट मॉडल आया था आपका रेड बुल सीरीज का 1200 वाट का Speaker. इसमें भी आपको मिल जाती है रेड बुल सीरीज के 15 इंच के Speaker की तरीके से एक सेम लुक और एल्यूमिनियम डाईकास्टिंग का पीस रहता है। चेसी जो एल्यूमिनियम डाईकास्टिंग की रहती है, 1200 वाट का Speaker रहता है और ऊपर आपको मिल जाती है बैक साइड में क्रोम की किट 230 25 हाइट की मैग्नेट के साथ आपको 4 इंच वॉइस कॉइल में 1200 वाट का ये Speaker मिल जाता है। अगेन अगर बात करते हैं इसकी प्रोग्रामिंग पावर की तो 1600 वाट 1700 वाट इसकी प्रोग्रामिंग पावर रहने वाली है। 4 इंच की वॉइस कॉइल के साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को फुल्ली वाटरप्रूफ कॉन के अंदर ये Speaker मिल जाता है। साथ में आपको ऑडियो एक्स का टैग साथ में मिलता है सभी स्पीकर्स में। तो ये रहने वाला आपका रेड बुल सीरीज का 1200 वाट का Speaker. तो दोस्तों अभी मेरे पास है ऑडियो एक्स का पीडी अट्ठारह पचास मॉडल नंबर का Speaker. बेसिकली ये Speaker जो आता है ये आता है आपका 280 मैग्नेट के अंदर। यहाँ पर मैग्नेट की अगर क्वालिटी की बात की जाए तो यहाँ पर 4 पीस की आपको मैग्नेट मिल जाती है और मैग्नेट का जो ग्रेड रहता है वो रहता है आपका वाई थर्टी फाइव ग्रेड की मैग्नेट यहाँ पर मिलती है। बहुत हैवी Speaker हो जाता है दोस्तों, कंपटीशन लेवल का Speaker अगर आप लोग ढूंढ रहे हैं कम बजट में अच्छी चीज़ आप लोगों के लिए होने वाली है ऑडियो एक्स की तरफ से। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पूरी जो किट रहने वाली है वो क्रोम के अंदर रहने वाली है। किट के ऊपर आपको चार एल एन की स्क्रू दिए गए हैं जिससे कि आपकी जो किट है पूरे तरीके से फिक्स रहे और आप कभी भी ये जो है पकड़ को ना छोड़े, हीटिंग होने पे भी ना छोड़े। तो यहाँ पर वेंटिलेशन मिल जाते हैं। बात की जाए चेसी टाइप की तो पीडी वाली चेसी यहाँ पर मिल जाती है। 4 piece magnet, 5 inch copper की इन आउट की वॉइस कॉइल के अंदर कंपटीशन लेवल का Speaker ये हो जाता है आपका बहुत ही कम बजट के अंदर पैसा वसूल आइटम आपके लिए। फ्रंट साइड की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको मिल जाती है डबल लेयर की वूफर पेरी वाली कोन, नॉन प्रेस वाली कोन रहती है बेसिकली, क्योंकि ये जो स्पीकर्स होते हैं ये चलते हैं दोस्तों आपके क्रॉसओवर्स के ऊपर, हैवी हैवी एम्पलीफायर्स के ऊपर। और इसके अगर बात की जाए स्पाइडर्स की तो सस्पेंशन इसके अंदर दो दिए गए हैं स्पाइडर्स, जो कि आपके Speaker का जब प्रेशर पड़ता है तो उसको पूरे तरीके से रोक के रखते हैं और आपको पूरी आउटपुट वाइब्रेशन पंच के साथ निकाल के देते हैं। दोस्तों नेक्स्ट मॉडल मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं यहाँ पर सिलेनियम सीरीज का Speaker 1200 वोट के अंदर आता है। ऑडियो एक्स की तरफ से यहाँ पर आपको ये Speaker देखने के लिए मिलता है। बात की जाए इसके मैग्नेट साइज की तो यहाँ पर जो मैग्नेट साइज आपका रहता है वो रहता है भाई यहाँ पर 230 25 हाइट का मैग्नेट मिल जाता है। जो किट है इसकी जो, या बोल दीजिए इसकी जो टियो प्लेट है वो थोड़ी सी उठी हुई आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलती है। वेंटिलेशन काफ़ी अच्छे दिए हुए हैं।
और साथ में आपको वेंटिलेशन साइड में भी यहाँ पर देखने के लिए मिल जाते हैं। पंद्रह इंच और अट्ठारह इंच में सेम आपको वेंटिलेशन की सुविधा देखने के लिए मिलती है। मॉडल भी आपका सेम रहता है। बेसिकली ये मॉडल्स जो हैं जेबीएल कंपनी की सिलेनियम सीरीज में आते हैं। अगेन अगर बात करता हूँ फ्रंट साइड की, तो यहाँ पर आपको वाटरप्रूफ वाली कॉन के साथ साथ थ्री लेयर की वूफर पैरी। अगर मैं बात करूँ इसको प्रेस करने की, तो यहाँ पर आपको डबल स्पाइडर के अंदर ये Speaker देखने के लिए मिल जाता है। काफ़ी अच्छी क्वालिटी में यहाँ पर आपको आउटपुट मिल जाएगा कम बजट के अंदर। तो ये आपका हो जाता है सिलेनियम सीरीज का Speaker. दोस्तों अभी है मेरे पास ऑडियो एक्स का सी अट्ठारह वी थ्री मॉडल। अगर वोल्टेज की बात की जाए तो यहाँ पर ये दो वोल्टेज के अंदर आपको देखने के लिए मिलता है, बारह सौ एंड पंद्रह सौ। ये दो कलर्स के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा, ब्लैक एंड रेड के अंदर। अभी आप लोग देख रहे हैं रेड कलर का Speaker, आप लोगों ने मेरी रेगुलर वीडियो में भी देखा होगा कि ब्लैक कलर में भी ये Speaker आपको देखने के लिए मिलता है। वोल्टेज की बात की जाए तो वोल्टेज आती है दो, बारह सौ और पंद्रह सौ के अंदर। बात करें चेसी की, तो यहाँ पर आप लोगों को कुछ इस प्रकार का डिज़ाइन मिलता है चेसी के अंदर। पंद्रह सौ वोट में और बारह सौ वोट में सेम डिज़ाइन रहने वाला है, कलर दो रहने वाले हैं। दो सौ तीस मैग्नेट रहती है। और हाइट की अगर बात करूँ बारह सौ वोट की, तो वहाँ पर आपको मिलती है पच्चीस हाइट की मैग्नेट, पंद्रह सौ वोट में मिलती है तीस हाइट की मैग्नेट। वॉइस कोयल की अगर बात करूँ तो वॉइस कोयल बारह सौ में चार इंच की और पंद्रह सौ में साढ़े चार इंच की इन आउट की कॉपर की वॉइस कोयल आपको मिल जाती है इन दोनों मॉडल्स के अंदर। चलते हैं फ्रंट साइड की तरफ, तो यहाँ पर फ्रंट साइड पर आपको मिलती है थ्री लेयर की वूफर पैरी और मलेशियन कॉन, वो भी नॉन प्रेस वाली। डबल स्पाइडर के अंदर ये Speaker आपको देखने के लिए मिलता है। बेसिकली होता तो ये तीन स्पाइडर में है, लेकिन जो एक स्पाइडर होता है उस पर दो चुपके होता है, तो तीन स्पाइडर के अंदर ये Speaker हो जाता है। कुछ इस प्रकार के लुक के अंदर आपको देखने के लिए मिल जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट मॉडल के। नेक्स्ट मॉडल आ जाता है आप सभी के लिए फाइटर सीरीज का 2000 वॉट का Speaker, काफी हैवी Speaker रहने वाला है। चेसी डिजाइन कुछ इस प्रकार से आपको देखने के लिए मिलता है। अगेन यहाँ पर फोर पीस की मैग्नेट यूज में ली गई है, 280 की मैग्नेट रहने वाली है, फोर पीस की मैग्नेट रहेगी, फाइव इंच की इन आउट की कॉपर की वॉइस कॉइल यूज में ली गई है। एक बार आप लोगों को इसका टियोक प्लेट दिखाना चाहूंगा मैं, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं साइड से पूरा फ्लैट रहेगा और यहाँ पर आपका जो है कुछ उठा हुआ रहता है थोड़ा सा टियोक प्लेट। वेंटिलेशन आपको देखने के लिए मिलेंगे, साथ साथ यहाँ पर फॉर्मिंग की भी सुविधा दी गई है। और अब मैं जल्दी से इसको करता हूँ एक बार सीधा, तो यहाँ पर आप लोगों को मिल जाती है ड्यूअल लेयर की वूफर पैरी के साथ मलेशियन कॉन। आगे अगर बात की जाए इसके स्पाइडर्स की, तो यहाँ पर आप लोगों को डबल स्पाइडर्स देखने के लिए मिलेंगे, क्योंकि इस तरीके के जो Speaker होते हैं, जितने हैवी Speaker आते हैं वो सारे चलते हैं आपके क्रॉसओवर पे या फिर हैवी हैवी डैम्पिंग फैक्टर वाले एम्पलीफायर्स पे। तो उसके हिसाब से ये Speaker यहाँ पर डिजाइन किए जाते हैं कंपनी के अंदर। तो अगर आप भी इनमें से कोई अट्ठारह इंच का Speaker यूज़ कर रहे हैं या करना चाहते हैं, तो अगर कर रहे हैं तो आप ज़रूर नीचे कमेंट कीजिएगा। अगर करना चाहते हैं कोई मॉडल अगर आपको पसंद आया तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और आप अपने नज़दीकी डीलर से भी संपर्क कर सकते हैं, या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में नंबर देके जाऊंगा, आप वहां से भी पता कर सकते हैं।
आज की इस वीडियो के अंदर मैंने आप सभी को दिखाए यहाँ पर ऑडियो एक्स के जितने अट्ठारह इंच के Speaker आते हैं वो दिखाए, कुछ मॉडल छूट गए हैं वो नहीं दिखाए हैं, वो दिखाऊंगा आपको नेक्स्ट वीडियोस के अंदर। तब तक के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए और जिन भाइयों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आने वाली अपडेट्स के अंदर आप लोगों को नए नए मॉडल्स के Speaker, नए नए एम्पलीफायर्स और Dj से रिलेटेड नए नए प्रोडक्ट्स आपको इस चैनल पे देखने के लिए मिलते रहते हैं। I hope आज की ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो चैनल को करना सब्सक्राइब, वीडियो को करना लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा करना शेयर। मिलता हूँ इस तरह की किसी नई और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।